शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मैं तो कुछ भी कहूँ, बहुत वक्त के बाद घर का इतना अच्छा खाना खाने को मिला है बिल्कुल श्रद्धा के हाथ के स्वाथ जैसा ममी, अपसे आप गेंगी से खाना मंगवा के सिया को खिला दिया करने दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते है दिल कहता है चल उन से मिल फुठते हैं अदम रुक जाते हैं दिल हम को कभी समझाता है हम दिल को कभी समझाते हैं करते हैं उस खर की तरफ दोबारा लॉड के भी मत देखने दिखने दिखने, उस खर के दर्वाजे तुम्हारे लिए, हमेशा हमेशा के लिए बन लोग ले, मेरी सिर्फ एक बच्ची है, सिया पहाजी मुझे मेरी सिया से मिलवाने के लिए आपने फोन करके मुझे यहाँ पुलाया और इतना पड़ा जोके मुटाया तुम्हाँ कैसे शुक्रियादा करो, काश तुम यह घर जोड़कर नाज आती श्रता, और नाज हमें यह जोके मुटाने की नौबताती, और नजिया बिमार हो तुम्हाँ जल्दी से चलो अमर साथ, सिया से मिलो, इससे पहले कि घर से बाहर जो सब कए भू आ जाए, और भूजी, उसका कमना का है, भूजी, उसका कमना का है, भूजी, वो सो रही अभी, थैंक यू भूजी, जाओ, पिलो से, इतने देर हमें घर से बाहर नहीं रहना चाहिए था, और समारी सिया जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, करिए से बाहर जाए, और समारी से बाहर जाहर थाए. कर दो कर दो नहींज कर दो कर दो जानुजाबर्भी आप हमारे पॉन क्यूं नहीं फॉन ठारी अरे आपने हम को कब पॉन किया कोई मिस्सकॉल तो है नहीं लो बताओ, अब आपको क्या लगता है कि हम जूट बोल रहे हैं, खेट जोड़िये, भाबी, वो ना हम सिया की एक जरूरी दवाई लाना भूल गए, अब वो दवाई इतनी जरूरी है कि अगर हम नहीं लाएं दो तो उसकी तपर खराब हो जाएगी, तो आप जाके ले आई जब तक सिया उठेगी, आप पटाबट उसकी दवाई लेकर आजाएगे, अब जादो ना भाईस में चली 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 यह दीदू, आप यहां क्यों आई? आपको पता ना यहां आपके लिए कितना बड़ा खत्रा है? मैं बस अपनी बेटी को एक बड़ देखना चाहती हूँ अही तो, क्यों? आप क्यों? आप क्यों का क्या मतलब है? मुझे अपनी बेटी से मिलने के विए कोई वक्त देखने की जरूरत नहीं है अच्छा? अगर आपकी ममता जाग गई सिया के लिए तो ऐसे चोरी छुपे यहां क्यों आई है? आप खुच जब छोड़कर गई तो एक बार भी पलटकर नहीं देखां कि अब है अपनी बच्ची को कैसे सम्हाल रहे हैं चाची जी अपने घर को कैसे बचा दी और हम सम मिलकर सिया को माँ का प्यार दे रहे हैं पर आप क्यों आई हैं? अपनी बेटी पर हंग चतानी के लिए छे साल पुराना घाओ अब जब भरने लगा तो उसे खुरेदने क्यों आ गई हैं? आप क्या चाहते हैं कि अब है आपके कारण फिर से तूच जाएं? बोलिये दीदू चुप क्यों है? केरती, तूच जानती है इस बात को कि मैं खुद अभै और सिया को ऐसे अकेले छोड़के नहीं जाना चाहती थी तो वापर साकी क्या साबित करना चाहती है? मैं कुछ साबित ने करना चाहती हूँ मैं बस अपनी बीमार बेटी को एक बर देखना चाहती है अच्छा? और अगर सिया ने आपको देख लिया तो उसे क्या बोलेंगे? कि आप कौन है? कैसी बाते कर रही है तू? माह हूँ मैं उसकी यह बोलेंगे आप उसे अपर कैसे समझाएंगी कि अपनी दूसरी बेटी के लिए अपने इस बेटी की कुर्बान ही दे दी किरती कम से कम तू तो जानती है ना कि इस बात की पूरी सच्चाही क्या है छे साल के बच्ची अगर यह सेह नहीं पाई दी दू तो उसकी तब्य और बिगड़ जाएगी आपके एक उठाई कदम के कारण सिया को हम सब ने उसकी मा के बिना समाला अब वाप्रसा के अपनी बच्ची का दर्ध मत बढ़ाईए हाँ शयद तू तू सही कह रही है मेरा यह से चले जाना ही बहतर है परकीर्थी मेरी बच्ची कैसी है उसकी तब यह ठीक है यह नहीं इस बात की ख़़र तू मुझे देते रहना मेरी बच्ची का ध्यान परकीर्थी प्लीज प्लीज मुझे निए संटी कुछी हो जाएंगी नो ममा की तयार हो जाओ हाँ जिस बात की कुछी मनाई जा दिया है नेरिफ प्रेस्ट अमा वह तो मुझे पता है परशदा तुमें पता है कि हमारे कस्टोमर को तुमारा खाना इतना पसंद आया कि उसने हमें पूरे पूरे मन को ओडर दिया है वो भी तीन टाम के खाने का आई मीन एक छोटी सी बच्ची है उसके लिए खाना बनाना है और शायद उसकी ना तब बेद कुछ खराब चल रही है खाना एक्दम सेहत वाला ही होगा पर छोटी बच्ची है तो हमें स्वाद का भी ख्याल अपना अपना वाला हेल्डी पीजा बनाओ ना मैं भी खाऊंगी श्रुच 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 यह देखो, हम आपके लिए क्या लेक रहे हैं, आपका मन पसंद तीजा, वो भी हेल्दी वाला, आजो, जल्दी से खा लो बू आप यहीं पर रख के चले जाओ, हम लोग बाद में खालेंगे सिया, पंद्रा मिट के बाद हम वापस आएंगे, अगर तुमने ये पीजा खतम नहीं किया, तो हम तुम्हारी शिकायद तुम्हारे पापा से करतेंगे हाँ, ठीके ठीके, आप दादीबू आप चले जाओ, हम लोग खालेंगे, हाँ बेचा खाले, और तुम भी अमाते है, हाँ, शगृआ अपनीश्के रत्मकी चले जल जिल दिया, यॉम्यों, काने जिश्चा यॉम्यों, यॉम्यों कि अवज झाल, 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 झाल? कि और झाल? क्या हुआ बेटा, इतनी परिशान क्यों हूँ? अजय चलो, तुम बैटो, हम बैटकर बात करते हैं चलो, बैटो क्या हुआ बेटा? अबर कैसे समझाएंगी कि अपने दूसरी बेटे के लिए अपने इस बेटे की कुर्बान ही दे लिए मामी, सिया, शाहर ठीक नहीं है मुझे पता नहीं, उसको लेके बहुत डर्सा लग रहा है तुम ऐसे परिशान मत हो, जो सब ठीक हो, जाए बैटो, बैटो बेटा, आज आपको स्कूल में सियादी मिली थी नए ममा, वो सियादी की तबेट खराब है ना इसलिए मैम ने बोला कि आज जूनों ने छुट्टी ली है ममा, हम उनके घर जा सकते हैं, उनसे मिलने और अगर सिया ने आपको देख लिया, तो उसे क्या बोलेंगे? ममा, चलिए ना, प्लीज पेटा, जियादी की तबेट बहुत खराब है ना, तो वो रेस्ट कर रही होंगी हम फिर कभी जा के उनसे मिलनेंगे और वैसे भी, आज तो हमें मोहित अंकल के ओर्डर के लिए कितना सारा खाना बनाना है, है ना? आप एकाम करो, आप फ्रेश हो जाओ, और फिर खाना का लो ओके ममा अमी, मैंने आप से कहा था था ना, सिया ठीक नहीं है हतानी मेरी बच्चे, कितने दर्द में होगी दादी, सिया बेटा, सिया बेटा, क्या होगा? आप एकाम करो, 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 तुमएद, जो जो, जो. कुछा है. जो, बहुत दुख रहे हैं क्या? बेचा, बहुत दुख रहे हैं क्या? हा? जाचु, मुझे लगता है आमें अर्ण सियागों भॉस्पटाल ले जाना चाहिए? नहीं, हम अभी आवए को फोन करते हैं, वो अट जाएगा. कैसी बाते करे भाभी, जब तक अब यहां आएगा वारून उसे एस्पटाल पहुंचा देगा तनुजी, इस वक्त सिर्फ हमें सिया के बारे में सोचता है, बुरानी बातों को भूल जए जा बटा, तुु गाड़े दिकार इसे हॉस्पटल ले ज़े, मैं तब तक अभी को फोन करता हूँ जी साशू कुछ जा सेचाओ, जा सेचाओ, अभी बटा, अभी बटा, सिया की इ सिया, सिया, डॉक्टर, सिया ठीकतो है ना, यह अचानक से पेड में वापिस दर्थ कैसे होने लग गिया? सुबह तक तो ठीक थी, जाज इसमें बाहर को कुछ खाया था, जैसे बर्गर, पिज़ा जैसे चीज़ें, तभी इसकी तबएद बिगडी है, नहीं डॉक्टर साइबा, हमने इसे बाहर का कुछ नहीं किलाया, बनकि हमने तो इसे घर का ताजा खाना किलाया, पेड में पत बुबह जी, क्या दिया था सिया को? जो खाना आए था भाही किलाया था, आज वूमवूमधाल का पीजा आया था क्यारा बेटा, सच सच बताओ, आप दुनों ने क्या खाया था, बताओ सिया की हालत देखकर क्यारा पहले सी डरी वी, ऐसे सवाल करके न उन्हें और मट डराई परताईजी, अभे, बच्ची है, प्यार से हम अपने बच्चे से पूस्ते हैं, और हमसे ने चुपाएगी, क्यारा, सब सब बताओ, तुम दोनों ने क्या खाया था हम ने इसा खाया था आगे के इलाज के लिए बच्ची को यहां भर्पी करना पड़ेगा, ताकि यह हमारी निगरानी में रह सके मम्मी, आप सीया के साथ यहीं रुकी कुछ नहीं हो है, सीया ठीप हो जाएगी इतना गंदा और घटिया खाना खिलाया मेरी बच्ची को वच्के जाने नहीं दूँगा, चेल में चक्की पिस्वाऊँगा इंसे हलो, इंस्वर्टर साब मम्मी, यह वाजी फोन क्यों नहीं उठा रही है तुम परिशान मत हो, हमी काम करते हैं, हम खोज जाकर देखते हैं कि सिया की तव्यत कैसी है, तुम बिलकुल भी परिशान मत हो, हम जाते हैं है माता राने, मेरी सिया की रक्षा कीजएगा हाँ मोहित शुर्दा जल्ली से मेरे किजर आजाओ कटबड़ो वही है यह आपे यार कर दो कर दो तुझे तुम्हें कोट लेकर जाओंगा तेरी इस घटिया किचन में इमारी फैलाने की ट्री लगा रखिया है न तुन्हें से तुम्हें बंद कराकर रहूंगा सर आप यह क्या कह रहे हैं सर हमारे यह पर एक एक चीज एक्तम साफ सुते तरीके से बनती है सर दीगे सर अच्छा तेल अच्छा घी सर ताजी सबजिया सर एक एक चीज एक्तम कॉलिटी के है आई अशो यू हमारे इसी किचन में बने खाने से मेरी बच्ची आज होस्पिडल बहुच गई है वो तो हम अपनी तहकीकात करके पता कर लेंगे की गलती किसकी है आप उन्हें बुलाई है यहाँ जल्दी सर लो वा गई यार इनके हिसाब से हमारे खाने के वज़े से इनकी बेटी बिमार पड़ गई है प्लीज इन्हें समझाएए कि कि ऐसा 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 होई नहीं सकता है हमारे पास जैसे ही होडो राता है हम तब के तब ही खाना बना कर भेज़ते हैं ऐसा होई नहीं सकता कि हमारे खाना बासी हो हमारे खाना बासी होई हमारे खाना बासी होई हमारे खाना बासी होई हमारे खाना बासी होई हमारे कि ऐसा गई होई किसु मत के लगी रोसे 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 हुआ पर रूकू को तीधू ले खाना पनाया है इसले तुम इन लोगों छोड़ रहो दीजू को देखकर भूल गया कि कैसे, कैसे सिया इतने दर्ग में इतने दर्ग में चिला रही है वो हस्पतार में मेरे सिया, मेरी बच्ची वो मुझसे इतनी न अप्रत करती है कि मों मेरे चेहरा देखना भी मताश ने करती मैं अपनी मच्ची को छू नहीं सकती उसे गले भी नहीं लगा सकती एक माँ होकर भी मेरे बेटी को दर्ब में देखकर मैं कुछ नहीं करता है मम्मी करता है